Hello बच्चों, Let's start the question The hardness of a water sample containing 10-3 MgSO4 expressed as calcium carbonate equivalence in ppm देखे बड़ा, तुम्हर पास में यहां पे आप लिखोगे Moles of MgSO4 equal to, यहां पे आप लिखोगे, Moles of CaCO3, calcium carbonate ठीके? तुम्हर यहां पे आपके पास में Moles of calcium carbonate कितना आजाएगे? 10K-3 तुम्हर यहां पे आप क्या लिखोगे? Mass of calcium carbonate Moles of mass इसका 100 ही होता है बड़ा अब इसको ऐसे 100 से multiply करो तुम्हर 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 माइनस 1 आजाए ठीके गराम के अंतर अब देखिए क्या करेंगे हम calculation याँ पे PPM के बात करूँगा मैं In terms of CACO3 तो PPM की terms में से बात करोगे तुम्हर तुम्हर पास में यह 0.1 amount of CACO3 और यहां पे जब तुम Total amount निकार होगे तुम्हर पास बड़ा 1000 10K-6 कि तरी से थ्री गया यहां पर 10 के पाउर 2 मेंच 100 PPM के बात यहां पर कितना आजयेगा बटा 100 आजयेगा I hope this answered your questions thank you so much